Hello Everyone, आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। Z+ Study पर आपका स्वागत है। आइए करते हैं शुरुआत इस वीडियो की। इस वीडियो में आज हम जानेंगे चिकित्सा संबंधी आविष्कार के बारे में। और दोस्तों आपको बता दें ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, बार-बार इससे प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से आविष्कार किसने किया था, किस वैज्ञानिक ने किया था, तो आपको बताना होता है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। और आपको बता दें दोस्तों कि प्रत्येक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी है, आप वहां से जुड़कर टाइम टू टाइम अपडेट पा सकते हैं। आइए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों आविष्कार और आविष्कारक और उसमें भी जो चिकित्सा संबंधित है उसके बारे में आज हम जानेंगे। यहाँ पे है दोस्तों विटामिन, विटामिन के आविष्कारक रहे फंक। विटामिन के आविष्कारक कौन है दोस्तों? फंक हैं। और विटामिन बी, विटामिन बी को किसने आविष्कार किया था? ये मैकुलन थे। उसके बाद है विटामिन डी, विटामिन डी के आविष्कारक थे हॉपकिंस। उसके बाद बढ़ते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन के आविष्कारक कौन थे? ये थे बॉम्समैन। कौन थे दोस्तों? ये थे बॉम्समैन। उसके बाद बढ़ते हैं होम्योपैथी, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है होम्योपैथी। होम्योपैथी के आविष्कारक कौन रहे? ये थे हैनीमैन। कौन थे दोस्तों? हैनीमैन थे। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे open heart surgery, open heart surgery के आविष्कारक थे वाल्टर लिलेहल। कौन थे दोस्तों? वाल्टर लिलेहल। उसके बाद बढ़ते हैं प्रथम परखनली शिशु, प्रथम परखनली शिशु के आविष्कारक कौन थे? ये थे एडवर्ड्स एंड स्ट्रेप्टो। उसके बाद देखते हैं दोस्तों यहाँ पे है एंटीजन, एंटीजन के आविष्कारक कौन थे? ये थे लैंडस्टीनर। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे है क्लोरोफॉर्म, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार-बार पूछा गया है कोई एग्जाम में, जो भी हम देख सकते हैं, चाहे तो रेलवे का एग्जाम हो या फिर ये SSC वगैरह में भी काफ़ी पूछा गया है। क्लोरोफॉर्म के आविष्कारक कौन थे? ये थे हैरिसन और सिम्पसन। कौन थे दोस्तों? हैरिसन और सिम्पसन थे, देख सकते हैं आप स्क्रीन पर। उसके बाद है टेरामाइसिन, टेरामाइसिन जो है इसके आविष्कारक कौन थे? टेरामाइसिन, टेरामाइसिन के आविष्कारक थे फिनेल। उसके बाद है डायबिटीज, डायबिटीज के आविष्कारक थे बेटिंग। उसके बाद है पोलियो वैक्सीन, पोलियो वैक्सीन के आविष्कारक थे जॉन ई सॉल्क। उसके बाद यहाँ पे है दोस्तों बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के आविष्कारक थे ल्यूवेन हॉक। उसके बाद है आरएनए, आरएनए के आविष्कारक थे जेम्स वॉटसन और आर्थर अर्ग। उसके बाद है मलेरिया परजीवी और उससे संबंधित जो चिकित्सा है उसके आविष्कारक थे रोनाल्ड रॉस। कौन थे दोस्तों? ये थे रोनाल्ड रॉस। और उसके बाद देखते हैं यहाँ पे विटामिन ए, विटामिन ए के आविष्कारक थे मैकुलन। उसके बाद है विटामिन सी, विटामिन सी के जो आविष्कारक थे वो थे हॉलकट। उसके बाद देखते हैं दोस्त, दोस्तों आगे बढ़ते हैं सल्फा ड्रग्स, सल्फा ड्रग्स के कौन थे आविष्कारक? ये थे डागमैंक। कौन थे दोस्तों? डागमैंक थे। उसके बाद है हृदय प्रत्यारोपण, हृदय हृदय प्रत्यारोपण यानी कि हार्ट ट्रांसप्लांट के जो आविष्कारक थे वो थे क्रिश्चियन बर्नार्ड। कौन थे दोस्तों? ये थे क्रिश्चियन बर्नार्ड। उसके बाद देखते हैं, ये है लिंग हार्मोन। लिंग हार्मोन के आविष्कारक कौन थे? ये थे स्टेनाच। कौन थे दोस्तों? स्टेनाच थे। उसके बाद है गर्भ निरोधक गोलियों के आविष्कारक कौन थे? ये थे पिनकस। उसके बाद है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, जिसे हम ईसीजी के नाम से भी जानते हैं, उस इसके आविष्कारक जो थे ये थे आइन्योवन। कौन थे दोस्तों? ये थे आइन्योवन। उसके बाद है इंसुलिन। इंसुलिन के आविष्कारक थे बेटिंग। कौन थे दोस्तों? बेटिंग थे। उसके बाद है चेचक का टीका, इसके आविष्कारक थे एडवर्ड जेनर। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे है लिखा हुआ टीबी बैक्टीरिया। टीबी बैक्टीरिया के जो आविष्कारक थे वो थे रॉबर्ट कोच। उसके बाद है दोस्तों पेनिसिलिन। पेनिसिलिन के आविष्कारक थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, यहाँ पे बीसीजी, बीसीजी के आविष्कारक कौन थे? ये थे यूरिन कॉलमेट। आपको बता दें दोस्तों कि बीसीजी जो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे इसका पूरा नाम अगर बोला जाए यानी फुल फॉर्म, ये होता है बैसिलस कॉलमेट यूरिन। आगे बढ़ते हैं, यहाँ लिखा हुआ है दोस्तों रक्त परिवर्तन। रक्त परिवर्तन के आविष्कारक थे कार्ल लैंडस्टीनर। कार्ल लैंडस्टीनर हैं इसके आविष्कारक। उसके बाद है डीएनए। डीएनए के आविष्कारक थे जेम्स वाटसन और क्रिक। पेचिस और प्लेग की चिकित्सा जो है उसके आविष्कारक थे जो वैज्ञानिक, उनका नाम था कीटाजाटोज। उसके बाद है जंपिंग जीन सिद्धांत के आविष्कारक थे बारबरा मैक्लिनटॉक, बारबरा मैक्लिनटॉक। उसके बाद है रेगुलेटरी जीन सिद्धांत के आविष्कारक थे जैकब और मोनोड। उसके बाद है डीएनए संश्लेषण। डीएनए संश्लेषण के आविष्कारक थे कॉर्नबर्ग। प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत जो है उसके जो आविष्कारक थे वो थे चार्ल्स डार्विन, चार्ल्स डार्विन थे। बढ़ते हैं अगले आविष्कार की ओर। दोस्तों स्टेथोस्कोप के आविष्कारक। स्टेथोस्कोप एक महत्वपूर्ण उपकरण होता है किसी भी डॉक्टर का और ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे एग्जाम के लिए भी। तो स्टेथोस्कोप के आविष्कारक कौन है, ये आपको सामान्य जानकारी के रूप में भी याद रखना चाहिए। इसके जो आविष्कारक हैं वैज्ञानिक, उनके नाम है लेनेक। उसके बाद है चेचक का टीका, जो कि प्रतिरक्षण तकनीक के बारे में अगर पूछा जाए या फिर ऐसे ही पूछा जाएगा कि चेचक का टीका के आविष्कारक कौन थे, ये एडवर्ड जेनर थे। उसके बाद है दोस्तों हृदय का प्रथम प्रतिस्थापन जो किया था या फिर जो भी वैज्ञानिक किए थे वो थे क्रिश्चियन बर्नार्ड। उसके बाद है होम्योपैथी। होम्योपैथी के संस्थापक या आविष्कारक बोला जाए तो ये हो जाएगा हैनीमैन या हाइनेमैन भी लिखा जाता है। उसके बाद है पुनरावर्तन। पुनरावर्तन का सिद्धांत जो दिए थे वो कौन से वैज्ञानिक थे? उनका नाम था अर्नस्ट अर्नस्ट हैकेल। उसके बाद देखते हैं दोस्तों लेप्रोसी, जिसे हम ये क्रोड़ भी बोलते हैं, ये होता है लेप्रोसी बेसिलस का आविष्कार किसने किया था? ये थे हैंसेल। उसके बाद है दोस्तों रेबीज रोधी टीका, जो कि कुत्ते के काटने से होता है रेबीज, और इसके जो आविष्कारक थे ये थे लुई पाश्चर। उसके बाद देखते हैं दोस्तों आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है लिस्टर को। किसे कहा जाता है दोस्तों? ये लिस्टर को कहा जाता है। उसके बाद है दोस्तों प्रथम एंटीबायोटिक यानी पेनिसिलिन की खोज किसने किया था? ये ए फ्लेमिंग या अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। दोस्तों आपको ये आज की जो जानकारी है ये कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। And thanks for watching this video दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, और आपने हम, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगले दिन अगले फैक्ट के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।